अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome on Waqar cricket show. तो हर तरफ भाई चर्चे हैं ओनली टीम इंडिया। चर्चे वाकई सिर्फ टीम इंडिया के हैं, जो जीत दर्ज की गई है। बॉर्डर गवास्कर ट्रॉफी जब वो स्टार्ट होगी तो उसका एक अलग लेवल बनेगा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया जो है उसकी पहली जो है ना, उसकी पहली वो टांगे कांप गई हैं। कहां पे टांग गई हैं? ऑस्ट्रेलिया की जो रियलिटी है वो ये है। बहरहाल भारत ने जो करके दिखाया है, जो इस वक्त देखने को मिला है, वो यार बहुत आगे है। सोच की बात करें, अप्रोच की बात करें, टीम सिलेक्शन की बात करें, इवन आप प्लेयर्स की एफर्ट की बात कर लें, और डिलीवर करके दिखाया है बहुत तगड़ा और डोमिनेट किया है पूरी सीरीज के अंदर जो रेड बॉल की सीरीज गुजरी है। और भारत ने दो सिफर से बंगाल टाइगर्स को मारा है। जो पाकिस्तान से जीते लेकर आए थे वो भारत ने इनसे छीन लिए अपने घर के अंदर। तो शायद बांग्लादेश ने आ, मेरे हिसाब से भारत को लाइटली तो लिया नहीं होगा, उनके ख्वाब में भी ये बात ना ही होगी कि शायद हम भारत को हल्के में ले सकते हैं। भारत को दुनिया की कोई भी टीम हल्के में ले ही नहीं सकते, क्योंकि भारत का मुकाबला दुनिया की किसी टीम के साथ है ही नहीं। जी आप बहुत से लोग कहेंगे भाई आप उनको जरा मक्खन मलाई लगा रहे हैं या बात कर रहे हैं इंडिया की तारीफ ये वो है। सर ये ना कोई तारीफ है ना कोई मक्खन मलाई वाली बात है, जो रियलिटी है वो है। भारत ने अपनी धाक बिठाई है और भारत की जो टीम है वो इस वक्त दुनिया के उस मकाम के ऊपर है जहां पर ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड को हम जो है मेंशन करते हैं। इंग्लैंड से भी मैं गुज़िश्ता वीडियो में ये बात कर चुका हूं कि जो गौतम गंभीर का एरा है वो टू स्ट्रॉन्ग है compare to with Brendon McCullum. जो ब्रेंडन मैकलम की सोच अप्रोच है उससे काफी तगड़ा यहां पे इंटेंट दिखाया है गौतम गंभीर ने। और अगर आप इस तरह आगे बढ़ना चाहेंगे तो आप यानी कि आपका यानी कि जितने भी क्रिकेट बोर्ड हैं हर बोर्ड यही ख्वाहिश करेगा कि हमें गौतम गंभीर जैसा कोच जो वो चाहिए। रियलिटी तो फिर यही है ना। भारत ने जिस तरीके से तहलका मचाया, जो कोहराम मचाया, जायसवाल ने जो परफॉर्मेंस दिखाई, जो अश्विन ने दिखाई, जो जड्डू ने दिखाई है, जो बुमराह ने दिखाई है, जो हिटमैन का इंटेंट देखने को मिला है, वो भाई आसमान से इस वक्त बातें कर रहा है। और भारत ने जो इस वक्त अपना लेवल वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर क्रिएट कर दिया है उसका कोई सानी है ही नहीं। आप किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते हैं। और भारत का ये जो मैसेज है वर्ल्ड क्रिकेट के लिए बहुत बड़ा है कि जनाब आप भी अपने आप को बदलें। अपडेट से चलेगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना।